नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर नंबर नाइन शुरू हो रहा है सतीश चंद्रा मीडिवल हिस्ट्री किताब का, और यहाँ पे शुरुआत हो रही है Vijayanagar Empire. केवल Vijayanagar Empire के बारे में बात नहीं होगी, Vijayanagar Empire, Bahmani Empire के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। फिर एक रेड्डी एम्पायर था, वारंगल का एक एम्पायर था, उससे जो लड़ाई हुई, होयसलास और पुर्तगीज की जो एंट्री हुई इंडिया के अंदर, इन सब चीजों के बारे में हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, जो Vijayanagar Empire था और Bahmani Empire था, यहाँ पे इस पर्टिकुलर वीडियो में जो मेरा स्कोप होगा वो स्कोप होगा इंट्रोडक्शन, उसके साथ साथ Vijayanagar Empire की फाउंडेशन और इसका जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ है Bahmani Kingdom के साथ। Bahmani Kingdom भी अपने आप में बहुत बड़ा किंगडम था और चार डेकेड्स, चालीस साल तक लड़ाई चली थी विजयनगर डोमिनेंस और बहमानी डोमिनेंस के बीच में। कभी बहमानी जीता, कभी विजयनगर जीता। ओवरऑल फाइनली एंड होगा Vijayanagar Empire का। लेकिन यहाँ पे हम लोग केवल कॉन्फ्लिक्ट देखेंगे Bahmani Kingdom के साथ और Vijayanagar Empire की नींव को समझने की कोशिश करेंगे। Got it? तो ओवरऑल अभी इस चैप्टर को शुरुआत करने से पहले चार किंगडम्स के बारे में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे। एक तो Vijayanagar Empire, एक Bahmani Kingdom, एक होयसला एम्पायर और एक आपका वारंगल एम्पायर। Bahmani Kingdom आपको पर्टिकुलरली कुछ इस पर्टिकुलर इलाके में नजर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक रेड्डी एम्पायर भी नजर आ रहा है, ओके। इधर आपको Vijayanagar Empire नजर आ रहा है। तो एक हल्का फुल्का आपको आइडिया लग गया कि विजयनगर डोमिनियन कहाँ पे थे, बहमानी कहाँ पे था। यहाँ पे थोड़ा और, एक समय पे इतने बड़े इलाके पे आपका बहमानी इसका राज था। आपको पता है कि इस समय पे लगातार कांस्टेंट लड़ाइयां होती रहती थी और एम्पायर्स बड़े छोटे होते रहते थे। एक यहाँ पे वारंगल एम्पायर भी हुआ करता था, तो एक समय पे वारंगल एम्पायर के ऊपर पूरी तरीके से Bahmani Empire ने कब्जा कर लिया था। अगर आप वारंगल एम्पायर को देखो तो यहाँ कहीं पे एक समय पे नजर आएगा आपको वारंगल एम्पायर। तो 1400 एडी में मैप कुछ ऐसा था कि बहमानी इतने में था और वारंगल इतने में था। बाद में बहमानी फैला, वारंगल को भी उसने अपने कब्जे में ले लिया। नीचे की तरफ आपको विजयनगर दिख रहा है। अच्छा, Vijayanagar Empire हमेशा इतना बड़ा नहीं था। एक समय पे Vijayanagar Empire के साउथ में आता था होयसला एम्पायर। देखिए, ये 1026 से लेकर 1343 एडी तक था होयसला एम्पायर। लेकिन होयसला एम्पायर जब खत्म हुआ तो उसके डोमिनेंस के ऊपर कब्जा हुआ किसका? Vijayanagar Empire का। तो जहां पे पूरा पूरा होयसला एम्पायर हुआ करता था उसके ऊपर पूरा का पूरा Vijayanagar Empire का कब्जा हो गया। तो ये इलाके आपको दिखाने बहुत जरूरी थे। इन इलाकों का रेफरेंस मैं आपको अभी आगे भी दिखाऊंगा जब मैं आपको टॉपिक एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ओके, तो अभी के लिए मैंने आपको एक कहते हैं ना कि एक हल्का फुल्का आइडिया दे दिया है कि where are basically these empires. चलिए अब आगे शुरुआत करते हैं और ओवरऑल अपने टॉपिक को शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन के साथ। हाँ जी, विजयनगर और Bahmani Kingdoms ये साउथ ऑफ द इंडिया में आते थे। तो सतपुरा रेंज, विंध्यन रेंज, और विंध्यन रेंज के साउथ में चले जाओ तो आपको थोड़ा आगे जाने पे मिल जाएगा आपका Bahmani Kingdom, उसके और साउथ में जाओगे तो आपको मिल जाएगा Vijayanagar किंगडम। ये जो किंगडम्स थे ये 200 साल तक ज्यादा चले हैं और इन्होंने बड़ी बड़ी कैपिटल सिटीज, बड़ी बड़ी सिटीज, जबरदस्त इमारतें, उनको ब्यूटीफाई किया, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, आर्ट्स और लेटर्स को प्रमोट किया, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए स्पेसिफिक एडमिनिस्ट्रेटिव आर्किटेक्चर लेके आए, कॉमर्स और हैंडीक्राफ्ट के डेवलपमेंट में इन एम्पायर्स ने एक मेजर रोल प्ले किया। और ये ऐसा समय था जब साउथ इंडिया में कंसोलिडेशन हो रहा था। साउथ इंडिया में ओवरऑल आप देखोगे कंसोलिडेटेड गवर्नमेंट्स बन रही थी, एक बड़े इलाके पे एक स्टेबल अंपायर का राज हो रहा था। ज्यादा लड़ाइयां साउथ इंडिया में नहीं हो रही थी, हो रही थी बट अगर आप उसको नॉर्थ इंडिया से कंपेयर करो तो नॉर्थ इंडिया में डिसइंटीग्रेशन हो रहा था। बड़े बड़े आप कह सकते हो अंपायर सेटअप नहीं हो पा रहे थे। बड़े बड़े अंपायर सेटअप तब होने शुरू हुए नॉर्थ इंडिया में जब मुगलों की एंट्री होती है। मुगलों से पहले दिल्ली सल्तनत था और दिल्ली सल्तनत का डोमिनियन फैलता था लेकिन फिर कम होता था, फिर फैलता था, फिर कम होता था, क्योंकि लगातार राजपूत, बंगाल के राजा ये दिल्ली सल्तनत की अथॉरिटी के अगेंस्ट लड़ते रहते थे। तो अलाउद्दीन खिलजी जैसा कोई ताकतवर राजा आ गया तो उसने बड़े इलाके पर कब्जा कर लिया। तुगलकों के समय पे बहुत सारे जो रीजनल प्रोविंशियल गवर्नर्स थे उन्होंने अपनी ऑटोनॉमी डिक्लेयर कर दी, इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दिया। तो जब दिल्ली सल्तनत के एंड फेजेस में हम लोग पहुंचते हैं तो वहां दिखता है कि बहुत ज्यादा डिसइंटीग्रेशन हो रहा था नॉर्थ इंडिया में। बहुत सारे नए नए इंडिपेंडेंट अंपायर्स उभर रहे थे और वो लगातार दिल्ली सल्तनत की सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी के अगेंस्ट पुश बैक कर रहे थे। मुगलों के आने के बाद इंटीग्रेशन शुरू हुआ नॉर्थ इंडिया का, लेकिन साउथ इंडिया में इंटीग्रेशन चालू था बहमानी और Vijayanagar Empire के अंदर। तो बहमानी अंपायर और Vijayanagar Empire नो डाउट एक बहुत लंबे समय तक राज में रहे। बहमानी अंपायर डिसइंटीग्रेट होगा at the end of fifteenth century और Vijayanagar Empire डिसइंटीग्रेट होगा उसके 50 साल से भी ज्यादा बाद में, मतलब 1565 में Vijayanagar Empire का एक बैटल होगा, बैटल ऑफ बानीहट्टी, और तब Vijayanagar Empire का डिसइंटीग्रेशन होगा। ये पूरी की पूरी कहानी इस चैप्टर नंबर 9 में हम लोग बहुत डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। फिर इंडिया का भी धीरे धीरे पॉलिटिकल जो आप कह सकते हो लेआउट है वो बदलेगा। सबसे पहले इंडिया में एंट्री होगी पोर्तुगीज की। पोर्तुगीज एंट्री मारेंगे साउदर्न इंडिया में और वो इंडियन सीज को डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे। लैंड पे तो भाई देखिए एशियन पावर्स को हरा पाना पोर्तुगीज के लिए बहुत मुश्किल था, लेकिन समुंदर के ऊपर पोर्तुगीज का कंट्रोल था। नॉर्थ इंडिया में फिर कंसोलिडेशन शुरू होगा, बाबर आएगा, बाबर के बाद हुमायूं आएगा, अकबर आएगा, ओके, शाहजहां आएंगे बाद में। मुगल्स ने एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दी इंडिया को, नॉर्थ इंडिया को पूरा का पूरा डिसइंटीग्रेट कर दिया, सॉरी इंटीग्रेट कर दिया। साउथ इंडिया में काफी हद तक अपना जोर जमाया। फिर आप देखोगे कि जब पोर्तुगीज की एंट्री होगी तो एक लॉन्ग एरा ऑफ कन्फ्रंटेशन शुरू होगा किसके किसके बीच में। एक तरफ एशियन पावर्स होंगी, इंडिया की लैंड बेस्ड ताकतें, और दूसरी तरफ यूरोपियन पावर, जिसमें पोर्तुगीज एक मेजर ताकत थी जिसने समुंदर के ऊपर अपना कंट्रोल बैठा रखा था।
अब शुरुआत करते हैं Vijayanagar empire के its foundation and conflict with Bahmani kingdom. आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, कर दीजिए। हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। So please click the join button if possible for you. हर चीज़ यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, तो आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी हेल्प मिलती है। मैं नहीं चाहता कि मैं इस प्रकार की वीडियोस को प्राइवेट करूँ, ओके। तो अगर आप ज्वाइन बटन दबाएंगे that it will definitely helpful. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो शुरुआत करते हैं Vijayanagar empire, its foundation and conflict with Bahmani kingdom. Vijayanagar empire को फाउंड किया था हरिहरा ने और बुक्का ने। और फैमिली ऑफ फाइव ब्रदर्स थी, इसमें दो ब्रदर्स भाई बड़े तगड़े आगे निकले, एक तो था हरिहरा और एक था बुक्का। अब ऐसा नहीं है कि हरिहरा और बुक्का ने एकदम से Vijayanagar Empire की स्थापना कर दी, इनको शुरुआत में बहुत सी हार और बहुत सी मा, मतलब मायूसी देखने को मिली है, लेकिन उसके बाद भी इन्होंने हार नहीं मानी। ऐसा एक लेजेंड बोलता है कि पहले जो वारंगल के काकातिया रूलर थे ना, इनके फ्यूडेटरीज हुआ करते थे हरिहरा बुक्का। फ्यूडेटरी समझते हैं ना कि वारंगल की जो रूलिंग डायनेस्टी है काकातिया, उनको मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करना, एक लोकलाइज्ड इलाके में हरिहरा बुक्का की बहुत चलती थी और इनके अंदर जो भी आर्मी थी वो काकातियाज और वारंगल की सेवा करती थी, फ्यूडेटरीज थी उनकी। बाद में मॉडर्न कर्नाटका में जब ये किंगडम ऑफ कंपिली आया तो उसमें मिनिस्टर बने हरिहरा और बुक्का। लेकिन कंपली को जब मोहम्मद तुगलक ने हरा दिया, एक्चुअली हुआ क्या कि मोहम्मद तुगलक से एक मुस्लिम रेबल भाग के कंपली में जाके छुप गया। मोहम्मद तुगलक ने बोला कि वापस करो, कंपली के राजा ने वापस करने से मना कर दिया, मोहम्मद तुगलक ने अटैक कर दिया। जब मोहम्मद तुगलक ने अटैक किया तो कंपली का हारना तय था। अब कंपली में थे मिनिस्टर्स हरिहरा और बुक्का, तो हरिहरा और बुक्का को भी पकड़ के जेल में डाल दिया गया और बाद में इनसे बोला गया कि या तो इस्लाम एक्सेप्ट करो नहीं तो तुमको मार देंगे। इन्होंने इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया, ओके। और प्लस इनको तुगलक अंपायर के रिजीम पे के बिहाफ पे बैठा के बोल दिया गया कि अब तुम यहां पे देखोगे कि कोई रेबेलियन ना हो, ठीक है। लेकिन आप देखोगे कि तुगलक डोमिनियन के अंदर आता था मदुरई, और मदुरई का जो मुस्लिम गवर्नर था वो अपने आप में बहुत एम्बिशियस था। जैसे ही तुगलक गया उसने अपने आप को इंडिपेंडेंट बोल दिया। अब साउथ इंडिया में एक समय के बाद दिल्ली सल्तनत का तो इन्फ्लुएंस नहीं रहा, क्योंकि दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों के लिए यही काम नहीं बचा था कि वो हर बार दिल्ली से शुरू करें और फिर यहाँ पे साउथ इंडिया में आए, फिर लड़ें, फिर कंसोलिडेशन करें, फिर वापस जाएं। That was not practically possible. तो एक समय के बाद दिल्ली सल्तनत का इंटरफेरेंस कम हो गया साउथ इंडिया में, और अकबर ज्यादा इंटरफेयर शुरुआत में उसने किया नहीं, मतलब मुगल सल्तनत ने। तो अब आप देखोगे कि साउथ इंडिया में तीन प्लेयर्स आपको आते नजर आएंगे। एक तो रूलर ऑफ वारंगल, इसका इलाका मैंने आपको दिखाया था। एक होयसला अंपायर था आपका। Vijayanagar Empire और Bahmani Empire के आने से पहले होयसला अंपायर भी यहाँ पे एग्जिस्ट करता था। यहाँ पे इस पर्टिकुलर फोटो में आपको यहाँ पे होयसला अंपायर नजर आ रहा है। अभी यहाँ पे कुछ और चीजें भी मैं आपको दिखाऊंगा, नदियों के रिस्पेक्ट में आपको यहाँ पे काफी चीजें इंपॉर्टेंट नजर आएंगी।
ठीक है भाई, तो होयसला अंपायर था भैया, आपका वरंगल का राजा था, मदुरई का मुस्लिम गवर्नर था। अब ये सब यहाँ पे जो बिग शॉट प्लेयर्स थे वो पैदा हो रहे थे। हरिहरा और बुक्का भी यहाँ पे एक मेजर प्लेयर की तरह उभर के सामने आए, ठीक है ना। इन्होंने ये बोला कि भैया जो हमारा नया मास्टर है दिल्ली सल्तनत, हम इसको नहीं मानते, ना ही हम अपने न्यू इस्लाम फेथ को मानते हैं। इनके गुरु थे विद्यारण्य साहब, ये अपने गुरु के पास गए और इनको फिर से हिंदू धर्म में कन्वर्ट किया गया। पहले ये हिंदू थे, इनको जबरदस्ती इस्लाम धर्म में कन्वर्ट किया गया। अब आप जबरदस्ती तो धर्म में कन्वर्ट कर लिया आपने, लेकिन जब तक आपने दिल से किसी धर्म को नहीं अपनाया तब तक कोई मतलब नहीं है। तो उन्होंने बोला हम मुस्लिम नहीं है, ये फिर से हिंदुइज्म में कन्वर्ट हो गए और इन्होंने उसके बाद अपनी कैपिटल स्टैब्लिश की विजयनगर में। ओके, बहुत सारे मॉडर्न स्कॉलर्स का ये भी बोलना है कि इनको इस्लाम में कन्वर्ट नहीं किया गया था, वो हिस्टोरियन हिस्टोरियन के हिसाब से चीजें मैटर करती, डिफर करती हैं, उसमें हमको जाने की जरूरत नहीं है। इनको कर्नाटका का नायक भी बोला जाता है, हरिहर और बुक्का का, चूंकि इन्होंने टर्किश रूल के अगेंस्ट आवाज उठाई थी, मतलब जो दिल्ली सल्तनत का रूल था इसके अगेंस्ट इन्होंने आवाज उठाई थी, इसलिए इनको नायक ऑफ कर्नाटका भी कहा जाता है। हरिहरा का जो फॉर्मल कोरोनेशन हुआ वो हुआ 1336 एडी में। 1336 एडी में इसको राजा डिक्लेयर किया गया। और एक राजा का सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या होता है कि अपने डोमिनियंस, अपने इलाके को फैलाओ, और अब ये यहाँ पे अपने इलाके को फैलाना शुरू करेगा। अभी इलाके को फैलाना है तो दो लोगों के साथ डील करना है। एक तो भाई, तो जब ये साउथ इंडिया में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ ना, ये जो मदुरई का सुल्तान था ये काफी एम्बिशियस था। तो सबसे पहले तो ये मदुरई का सुल्तान पड़ गया पीछे होयसला रूलर के। होयसला रूलर और इस मदुरई के सुल्तान के बीच में हुई लड़ाई, और भाई मदुरई के सुल्तान ने बहुत बुरी तरीके से होयसला रूलर को मार दिया। धीरे धीरे आप देखोगे कि होयसला किंगडम यहाँ पे डिसइंटीग्रेट होने लगा और पूरी तरीके से नेस्तो नाबूद होने लगा। हरिहरा गद्दा गद्दी पर बैठा था 1336 एडी में, और अगर आप हरिहरा किंगडम की बात, सॉरी होयसला अंपायर की बात करो तो होयसला अंपायर कब से कब तक था? 1026 एडी से लेकर 1343 तक। तो आप देखोगे कि एंड में जब होयसला अंपायर टूट रहा होगा, 1343 तक खत्म हो रहा होगा और गद्दी पर बैठा है हरिहरा 1336 एडी में Vijayanagar Empire का राजा, धीरे धीरे करके Vijayanagar Empire होयसला के डोमिनियंस में घुसना शुरू करेगा और इन डोमिनियंस को कब्जा करना शुरू करेगा। और 1343 तक आते आते होयसला अंपायर पूरा खत्म हो जाएगा और उसके मेजर इलाके पर विजयनगर का जो राजा था वो अपना कब्जा जमा लेगा। हालांकि होयसला रूलर को हराने में केवल Vijayanagar Empire का रोल नहीं रहा है, यहाँ पे जो मदुरई का ये जो सुल्तान था ये भी भाई काफी एम्बिशियस हो रखा था और काफी लड़ाई वगैरह कर रहा था। ओके, 1346 तक हमने देखा कि पूरा का पूरा जो होयसला किंगडम था वो किसके हाथ में चला गया? विजयनगर के रूलर्स में हाथ में चला गया। और ऐसा नहीं था कि हरिहरा और बुक्का यही दोनों इन्वॉल्व थे, हरिहरा और बुक्का के जितने भी भाई थे ना वो भी यहाँ पे इन्वॉल्व थे। तो ऐसा नहीं था कि हरिहरा और बुक्का यही पे मिलिट्री को लीड करते थे, इनकी फैमिली, एक्सटेंडेड फैमिली में जो इनके भाई बंधु वगैरह थे वो इनके बिहाफ पे लड़ने जाते थे और जो जो भी जगहें Vijayanagar डायनेस्टी के अंदर मिलती जा रही थी वहां पे इनके भाई वगैरह लोगों को गवर्नर बनाया जा रहा था, राजा वगैरह बनाया जा रहा था। तो आप कह सकते हो कि विजयनगर एक कोऑपरेटिव कॉमनवेल्थ था। कोऑपरेटिव कॉमनवेल्थ मतलब हरिहरा और बुक्का तो राज कर ही रहे हैं, हरिहरा गद्दी पर बैठा है, उसके साथ साथ इनकी फैमिली के जो भी भाई बंधु हैं वो भी अलग अलग जगहों पे जाके अलग अलग प्रोविंसेस को जीत रहे हैं और वहां की इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल पोस्ट पे उनको भी बैठाया जा रहा है, तो वो भी मजे की जिंदगी जीत रहे हैं। ओवरऑल कंबाइंड तरीके से विजयनगर फैमिली जो थी, हरिहरा बुक्का की जो एक्सटेंडेड फैमिली थी, वो लड़ लड़ के जगहों को जीत जीत के अपने डोमिनेंस में धीरे धीरे ला रही थी, अपने डोमिनेंस की जो बाउंड्रीज थी वो बढ़ा रही थी। अब ये जो मदुरई का सुल्तान था वो कहाँ था? वो देखिए ये यहाँ था। मदुरई का जो मुस्लिम गवर्नर था वो यहाँ था। Vijayanagar Empire कहीं यहां से शुरू हुआ, बीच में बहुत बड़ा होयसला अंपायर था। तो इस होयसला अंपायर की तो बिल्कुल ही हालत खराब हो गई। नॉर्थ से विजयनगर उसको मार रहा था और साउथ से मदुरई का सुल्तान उसको मार रहा था, ठीक है। तो मदुरई के सुल्तान और विजयनगर ने मिल के साथ साथ आप कह सकते हो कि एक प्रकार से होयसला अंपायर को खत्म कर दिया। अब जब होयसला अंपायर खत्म हो जाएगा तो मदुरई का सुल्तान और विजयनगर भी आपस में लड़ेंगे, लेकिन ओवरऑल इस पूरे बैटल में कौन इमर्ज, मतलब विक्टोरियस इमर्ज होके आया? Vijayanagar Empire इमर्जेस यहाँ, मतलब विक्टोरियस यहाँ पे निकल के आया। ओके, तो जो राइजिंग पावर थी Vijayanagar Empire की, इसके चलते इसके दुश्मन बने साउथ में भी नॉर्थ में भी। नॉर्थ में जो इसका दुश्मन था उसके बारे में भी बात करेंगे। जो साउथ में इसका दुश्मन था वो था सुल्तान ऑफ मदुरई। विजयनगर और सुल्तान ऑफ मदुरई के बीच में चार डेकेड्स तक लड़ाई चलेगी, लेकिन 1377 तक आप देखोगे कि सल्तनत ऑफ मदुरई पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। जो मदुरई की सल्तनत है वो मैंने आपको बताई थी। यही मदुरई की सल्तनत होयसला अंपायर के पतन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल थी, विजयनगर में रिस्पॉन्सिबल था। होयसला किंगडम खत्म हुआ, उसके ऊपर विजयनगर का राज हो गया। अब विजयनगर और मदुरई सल्तनत के बीच में लड़ाई होगी, 40 साल तक ये लड़ाई चलेगी। और पैरेलली नॉर्थ में Vijayanagar Empire Bahmani Kingdom से भी लड़ाई कर रहा था, उसके बारे में भी बात करेंगे। फाइनली 1377 एडी में मदुरई पूरी तरीके से साफ हो गया और इसके इलाकों पे भी कब्जा हो गया किसका? Vijayanagar Empire का। मदुरई के सल्तनत को हराने के बाद Vijayanagar Empire के जो डोमिनेंस थे वो पूरे के पूरे साउथ इंडिया में फैल गए। रामेश्वरम तक आप कह सकते हो, पूरी की पूरी तमिल काउंटी, आज की डेट का तमिलनाडु, ये सब किसके पास चला गया? Vijayanagar Empire के पास चला गया। चेरा किंगडम की जो केरला में जो भी डोमिनेंस थी ये भी Vijayanagar Empire के पास चली गई। लेकिन नॉर्थ में भाई Vijayanagar Empire का एक बहुत बड़ा एनिमी था जिसका नाम था Bahmani Kingdom. नॉर्थ के इस Bahmani Kingdom ने Vijayanagar Empire के नाक में दम करके रखा हुआ था, इसको हराना बहुत ज्यादा जरूरी था। अब थोड़ा सा यहाँ पे Bahmani Kingdom के बारे में भी हल्की फुल्की जानकारी ले लेते हैं। हमने ये तो देखा कि Vijayanagar Empire का ओरिजिन कैसे हुआ हरिहरा और बुक्का से, गद्दी पर बैठे 1336 एडी में। Bahmani Kingdom बना 1347 एडी में, ठीक है। Bahmani Kingdom का जो फाउंडर था वो था अलाउद्दीन हसन, अफगान एडवेंचरर था ये अलाउद्दीन हसन। और शुरुआत में एक ब्राह्मण था जिसका नाम था गंगू, तो इस गंगू के साथ रहा था ये अलाउद्दीन हसन। तो कभी-कभी यहां पे अलाउद्दीन हसन को हसन गंगू भी बोला जाता था, रीजन बीइंग कि ये एक ब्राह्मण गंगू के साथ रहा था।
जब इसका कोरोनेशन हुआ, जब वे Bahmani Kingdom की गद्दी पर बैठा, तो इसको टाइटल मिला अलाउद्दीन हसन बहमान शाह, अलाउद्दीन हसन बहमान शाह। अब इसका नाम रखा गया जब अलाउद्दीन हसन बहमान शाह, तो इसके नाम के पीछे का लॉजिक एक तो ये निकल के आया कि ये था अफगानिस्तान का और उस समय पे ईरान पास में ही था, तो एक हाफ मिथिकल हीरो था ईरान का जिसका नाम था बहमान शाह। तो इस बहमान शाह के नाम पे पड़ा यहाँ पे अलाउद्दीन हसन का नाम, तो नाम रख दिया गया अलाउद्दीन हसन बहमान शाह। ओवरऑल अलाउद्दीन हसन इस बंदे का नाम था, अफगान बंदे का, जिसने Bahmani Kingdom की गद्दी पर बैठा। ये एक ब्राह्मण के साथ रहा था, इसका नाम था गंगू, इसलिए इसको हसन गंगू भी बोला जाता था। बाद में जब ये गद्दी पर बैठा तो नाम आया अलाउद्दीन हसन बहमान शाह। एक बहमान शाह नाम का हाफ मिथिकल हीरो था ईरान का, तो कुछ लोगों को लगा इसके नाम पे इसने बहमान शाह रखा है। कुछ लोगों को ये लगा चूंकि एक ब्राह्मण गंगू के साथ रहा था तो ये ब्राह्मण से बहमान शाह निकला है। अब एक्चुअली में बहमान नाम का शब्द ब्राह्मण से निकला है या ईरान के हाफ मिथिकल हीरो से निकला है, इससे कोई लेना देना नहीं। खास बात यह है कि जो अंपायर का नाम Bahmani Kingdom पड़ा है, ये इस बहमान शाह से ही निकला है। तो अलाउद्दीन हसन बहमान शाह के नाम में जो बहमान था, इसी बहमान से निकला आपका Bahmani kingdom. Got it? Okay. अब यहां पे आप देखोगे कि जो विजयनगर रूलर्स थे और ये जो बहमानी सुल्तान थे, इन दोनों के बीच में जो लड़ाई हुई वो लड़ाई हुई तीन इलाकों को लेके। एक इलाका था आपका तुंगभद्रा दोआब, एक इलाका था आपका कृष्णा गोदावरी डेल्टा, एक इलाका था आपका मराठवाड़ा कंट्री। इन तीन जगहों को लेके ये बहमानी सुल्तान और Vijayanagar Empire एक दूसरे के साथ झगड़ रहे थे। इन तीनों हिस्सों को हम लोग ठीक तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। हर चीज मैं आपको बहुत डिटेल में समझाऊंगा, मैप्स के साथ चीजें आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे समझ में आ जाएंगी। ओके, अब सबसे पहले बात करते हैं तुंगभद्र दोआब की। तुंगभद्र दोआब एक ऐसा रीजन है जो कि कृष्ण और तुंगभद्र रिवर के बीच में पड़ता है और इसमें तीस हजार स्क्वायर माइल्स का इलाका है। अब इस पर्टिकुलर इलाके में वेल्थ और इकोनॉमिक रिसोर्सेज की कोई भी कमी नहीं है। इस पर्टिकुलर इलाके में एक समय पे वेस्टर्न चालुक्यास, चोलास थे, फिर कुछ समय पे यादवाज और होयसलास डोमिनेट करते थे और यहाँ पे अब लड़ाई हो रही थी किसकी किसकी, Vijayanagar Empire की और बहमानी सुल्तान्स की। इस पर्टिकुलर इमेज में हम लोग इस पर्टिकुलर इलाके की लोकेशन को समझने की कोशिश करेंगे। जैसा मैंने आपको बताया तुंगभद्र दोआब, ये तुंगभद्र दोआब था कृष्णा नदी और तुंगभद्रा नदी के अंदर। तो यहां पे आपको नजर आ रही तुंगभद्रा नदी, यहां पे आपको नजर आ रही कृष्णा नदी, और इन दो नदियों के बीच में ये वाला जो पूरा का पूरा पर्टिकुलर इलाका है, इसके इकोनॉमिक और मटेरियल रिसोर्सेज के लिए, यहाँ पे एग्रीकल्चरल रेवेन्यूज के लिए लड़ पड़े थे कौन, Vijayanagar Empire और आपका ये जो ये बहमानी एम्पायर थे, ये दोनों आपस में। तो कृष्ण नदी और तुंगभद्रा नदी के बीच का जो ये इलाका है, इसको लेके पहले भी चोला, चालुक्य, यादवा, होयसला बहुत लोग लड़े हैं। एक समय पे तो होयसला का यहाँ पे कंट्रोल भी था। अब लड़ रहे थे Vijayanagar Empire और बहमानी सुल्तान।
एक तो ये चीज आपको क्लियर हो गई, एक तो इस चीज से लड़ाई हो रही थी। दूसरी लड़ाई हो रही थी कृष्ण गोदावरी बेसिन के लिए। ये जो कृष्णा नदी का और गोदावरी नदी का जो बेसिन है, अब ये गोदावरी नदी का बेसिन आप समझिए कितना बड़ा इलाका है। पूरी की पूरी गोदावरी नदी जहां पे भी बह रही है और पूरी की पूरी कृष्णा नदी और उसकी ट्रिब्यूटरी जहां जहां पे भी बह रही है, उनके इलाके के अंदर जो कुछ भी आ जाएगा वो उनका बेसिन हो जाएगा। समझिए बात को, फिर से बताता हूं। ये आपको कृष्णा नदी यहां से बहती हुई ऐसे जाती नजर आ रही है और ये गोदावरी नदी यहां से बहती हुई ऐसी जाती नजर आ रही है। अब गोदावरी नदी और कृष्णा नदी दोनों नदियों के अंदर कुछ ट्रिब्यूटरीज जाके गिर रही हैं। तो गोदावरी और कृष्णा नदी की जो ट्रिब्यूटरीज हैं, इनका पूरा का पूरा जो बेसिन इलाका है, उस बेसिन इलाके के ऊपर कब्जा करने के लिए दो मेन कंटेंडर्स थे। एक था Vijayanagar Empire और एक था Bahmani Empire. मैं बता दूं कि इन इलाकों में और भी रूलर्स एग्जिस्ट करते थे। वारंगल का रूलर एग्जिस्ट करता था, रेड्डी एम्पायर एग्जिस्ट करता था, लेकिन उसके बावजूद भी मेन प्लेयर्स दो थे। एक था आपका Vijayanagar Empire और दूसरा था आपका Bahmani Empire. तो इस कृष्ण गोदावरी बेसिन के लिए भी यहाँ पे लड़ाई हो रही थी। प्लस इस बेसिन में बहुत सारे पोर्ट्स थे यहाँ पे, और इन पोर्ट से यहाँ पे ट्रेड भी होता था। ओके, ओवरऑल ये जो साउथ ईस्ट एशिया के साथ जो कनेक्टिविटी थी ना यहाँ पे, उसको देखने के लिए आगे चले जाओ तो इंडोनेशिया आएगा, मलेशिया आएगा। इस कनेक्टिविटी के लिए भी ये जो पोर्ट्स थे बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करते थे, तो इसको लेकर लड़ाई हो रही थी। और तीसरा था मराठा कंट्री। मराठा कंट्री आप कह सकते हो, ये था for the control of the Konkan areas. Konkan का एक्सेस पाने के लिए जो लड़ाई हो रही थी उसको आप बोलते हो मराठा कंट्री के लिए लड़ाई। और इसके लिए भी आप देखोगे कि भाई Vijayanagar Empire और Bahmani Kingdom में के बीच में काफी अच्छी खासी झड़प थी। ये जो कोंकण कोस्ट का इलाका है ना आज की डेट में, इस इलाके को मैं यहाँ पे मैप में ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही गुजरात का कोस्ट खत्म होगा, वहां से लेके ओवरऑल जहां पे आपका केरला शुरू हो रहा है, इसके बीच में जो कोस्टल बेल्ट है इसको आप कोंकण कोस्ट बोलते हो। इस कोंकण कोस्ट में बहुत सा प्लेन इलाका था, जो वेस्टर्न घाट्स और कोस्ट के बीच में जो प्लेन इलाका था, तो इस प्लेन इलाके में बहुत सारा एग्रीकल्चर हुआ करता था। यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट्स थे जिससे वेस्ट एशिया के साथ ट्रेड किया जाता था। तो इस पर्टिकुलर इलाके को और इस इलाके की जो सप्लाई लाइंस थी, जो रूट था इस इलाके का जाने का, इस पर्टिकुलर इलाके को कब्जाने के लिए भी अच्छी खासी लड़ाई हुई है विजयनगर के रूलर्स में और आपके बहमानी किंगडम्स के रूलर में। इसमें गोवा वगैरह भी आ जाता था, वेस्टर्न घाट्स के कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स आ जाते थे। और यही वो इलाका था जहां पे वो पोर्ट्स थे जिनके थ्रू ईरान और इराक जैसी कंट्रीज से घोड़े मंगवाए जाते थे। आपको पता है कि मिलिट्री वॉरफेयर में उस समय पे घोड़ों की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा थी, ठीक है ना। उस समय पे फाइटर जेट्स नहीं हुआ करते थे, या तो इन्फेंट्री होती थी या कैवलरी होती थी। घोड़ों पे बैठ के आते थे सैनिक या पैदल चल के आते थे सैनिक। अभी जो घोड़े पे सैनिक बैठ के आएंगे, कैवलरी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए घोड़े चाहिए अच्छे। घोड़े आते थे ईरान इराक से, चूंकि गुड क्वालिटी हॉर्सेस को इंडिया में ब्रेड नहीं किया जाता था, तो ये गोवा और मुंबई के आसपास के पोर्ट से आते थे घोड़े, और इसीलिए इस पर्टिकुलर कोंकण कोस्ट के ऊपर कब्जा भी बहुत ज्यादा जरूरी था। और Vijayanagar Empire और Bahmani Empire दोनों इसके ऊपर कब्जा करने चाहते थे।
तो ये जो Vijayanagar Empire और बहमानी एम्पायर है, नक्शे से I hope आपको काफी सब चीजें समझ में आ गई होंगी। इनके बीच में लड़ाई बहुत लंबे समय तक चली है। जब तक ये अंपायर्स एग्जिस्टेंट रहे हैं तब तक ये आपस में एक दूसरे के साथ लड़ते रहे हैं, इनकी लड़ाई बंद नहीं हुई। Military conflicts between Vijayanagar and Bahmani kingdom were almost a regular feature and lasted as long as these kingdoms continued. जब तक Vijayanagar Empire और Bahmani Kingdom एग्जिस्टेंट थे तब तक ये आपस में एक दूसरे के साथ लड़ते रहे, कंटेस्टेड इलाके के लिए, नेबरिंग टेरिटरीज के ऊपर कब्जा करने के लिए, और उसमें लाइफ और प्रॉपर्टी का बहुत नुकसान हुआ। भाई जब भी ये दोनों एक दूसरे से लड़ाई करते थे, जब दूसरे के डोमिनियन में घुसते थे, वहां पे टाउन्स और विलेज को जला देना, लोगों को मार देना, जो थोड़े बहुत बच गए आदमी औरत बच्चे उनको अपना गुलाम बना लेना, अलग अलग प्रकार की बारबैरिटीज सब करते थे। ऐसा नहीं कि केवल Bahmani Kingdom करता था, Vijayanagar Empire भी करता था। जैसे तेरह सौ सड़सठ में, 1367 में जब बुक्का वन ने मुदकल नाम का जो टाउन था तुंगभद्रा दोआब में, इस पे ऊपर अटैक किया, उस समय पे बहमानी कंट्रोल में था, तो इस पर्टिकुलर टाउन में जितने भी गैरिसन में लोग थे उन सबको मार दिया, स्लॉटर कर दिया। केवल एक आदमी जिंदा बचा जो जाके बहमानी एम्पायर को खबर देगा। बहमानी राजा को जब बात पता चली, उसने बोला कि मैं अपनी तलवार को तब तक ठंडा नहीं करूंगा जब तक मैं एक लाख हिंदुओं को नहीं मार देता। और फिर इन्होंने वापस अटैक किया और बहुत सारे हिंदुओं को मारना शुरू किया, जो कुछ भी इनके रास्ते में आया। अब ये बोलते थे पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स कि मैं एक मुस्लिम सुल्तान हूं, हिंदुओं को मारूंगा, लेकिन जिस इलाके पे ये अटैक करते थे वहां हिंदू मुस्लिम दोनों रहते थे और सब मरते थे। हालांकि उस समय पे हिंदूज मेजॉरिटी में थे, मुस्लिम्स कम थे, वो धीरे धीरे बढ़ रहे थे कन्वर्जन के थ्रू, बट अभी भी बहुत ज्यादा नहीं थे। तो आप देखोगे कि जब बुक्का वन ने तेरह सौ सड़सठ में मुदकल टाउन में तरखाट मचाया, उसके बाद बहमानी एम्पायर पलट के वॉर करेगा तय था। लड़ाइयां शुरू हुई, जिस जिस भी इलाके में लड़ाई हो रही थी ना, उस उस इलाके में खून बहा, लिटरली नदियों की तरह वहां पे खून बह रहा था। पहली बार ऐसा हुआ कि तुंगभद्रा रिवर को क्रॉस करके एक बहमानी सुल्तान विजयनगर की टेरिटरीज में घुसा। इसका टारगेट था कि मैं इसको पूरी तरीके से हरा दूंगा, ओवरऑल Vijayanagar Empire पे कब्जा करूंगा। विजयनगर का जो किंग था वो उस बैटल में हार जरूर गया, जंगलों में भाग गया, लेकिन ना किंग को कैप्चर कर पाया बहमानी सुल्तान और ना ही इनके इलाके पे पूरी तरीके से वो कब्जा कर पाया। इस पर्टिकुलर वॉर में विजयनगर और बहमानी दोनों ने अपनी आर्टिलरी को इस्तेमाल किया था। यूज ऑफ आर्टिलरी हुआ था। अब आप बोलोगे what is this basically artillery? Artillery मतलब समझ लीजिए तोपें, जो तोप वगैरह हुआ करती थी ना उस समय की टेक्नोलॉजी के हिसाब से जो भी तोप हुई जाती करती थी उसको आप आर्टिलरी बोलते थे। और Vijayanagar Empire और Bahmani Kingdom के बीच में Bahmani Kingdom के पास जो आर्टिलरी की क्वालिटी थी वो काफी बेटर थी, इसलिए इस पर्टिकुलर जंग में यहाँ पे जो बहमानी सुल्तान था ये आप कह सकते हो जीत गया। ओके, लेकिन ओवरऑल वो पूरी तरीके से कब्जा नहीं कर पाया। बहुत महीनों तक ये वॉर चला, ना ही विजयनगर राजा को पकड़ पाया, ना ही उस कैपिटल के ऊपर कब्जा पकड़ पाया। लेकिन जिस जिस भी विजयनगर टेरिटरी में ये घुसा Bahmani Empire का सुल्तान, इसने बहुत सारे बच्चों को मारा, लोगों को मारा, गुलाम बनाया। फाइनली जब विजयनगर की फोर्सेस और बहमानी फोर्सेस दोनों लड़ते लड़ते थक गईं, तब इन्होंने बोला कि ट्रीटी साइन करो और वापस चलो।
तो आप समझिए, दो राजा अपने ईगो के लिए आपस में लड़ रहे हैं, लेकिन मर कौन रहा है उसके बीच में? आम आदमी मर रहे हैं, बच्चे मर रहे हैं, औरतें मर रही हैं, बूढ़े मर रहे हैं। फिर इन दोनों को भी बुद्धि आई, दोनों सुल्तानों को, कि भाई चलो पुरानी पोजीशन पे वापस लौट जाते हैं, एक दूसरे के लेबर्स रहते हैं, हम दोनों को साथ साथ में रहना है, क्रूएलिटी नहीं करेंगे वॉर में, आगे कभी वॉर होगा तो अनआर्म्ड इनहेबिटेंट्स को नहीं मानेंगे। इस रिकॉर्ड को पूरी तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। लेकिन बाद में एक चीज जरूर हो गई कि बहमानी और Vijayanagar Empire में जब भी लड़ाई हुआ करती थी तो बेफिजूल में अवॉइड करने लगी दोनों साइड्स लोगों को मारना, क्योंकि इनको भी समझ में आ गया था कि अगर मारना ही है तो एक दूसरे के सोल्जर्स को मारो, जो बीच में ये जो लोग फंस जाते हैं, जो सिविलियन कैजुअलिटीज होती हैं, इनको कम करो, इनको मार के कुछ वैसे मिल नहीं रहा है। हाँ, वो अलग बात है कि उनको लूटना पूरा चालू रहता था, उनको गुलाम बनाना लूटना चालू रहता था, बट मारो मत उनको, क्रुएलिटी मत करो। इन सब चीजों को लेके दोनों ने एक दूसरे को बोला कि हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, ये सब बातें यहाँ पे हो रही थी। ठीक है, फिर आप आगे देखोगे कि Vijayanagar Empire धीरे धीरे स्ट्रांग हो रहा था। मदुरई की सल्तनत खत्म हो गई। कब हुई मदुरई की सल्तनत खत्म? मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, 1377 एडी में जो मदुरई की सल्तनत थी वो खत्म हुई थी। ओके, अब सल्तनत तो मदुरई खत्म हो गई थी। Vijayanagar Empire अपने आप को बहुत तेजी से एक्सपेंड कर रहा था। हरिहरा टू का राज आ चुका था नाइनटीन ये 1377 से लेके 1404। अब हम लोग एंट्री मार रहे हैं 1377 से 1404 में। हरिहरा टू का राज चल रहा है। अच्छा, अगर रूलर्स की लीनिएज से आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो रही हो तो मैं आपको बता दूं, आपको समझना पड़ेगा। सबसे पहले जो Vijayanagar Empire की स्थापना हुई थी, इस Vijayanagar Empire के अंदर भी तीन डायनेस्टीज हैं, ये मैं आपको बता दूं। Vijayanagar Empire के अंदर सबसे पहले आती है Sangama डायनेस्टी, उसके बाद आती है Saluva डायनेस्टी, ओके, उसके बाद आती है Tuluva डायनेस्टी। जी हाँ, Vijayanagar Empire के अंदर तीन डायनेस्टीज हैं। पहले आएगी Sangama डायनेस्टी, फिर आएगी आपकी Saluva डायनेस्टी, फिर आएगी आपकी Tuluva डायनेस्टी। जो स्थापना हुई थी Vijayanagar Empire की, तो दो भाइयों के नाम बताए मैंने आपको, हरिहरा और बुक्का। सबसे पहले गद्दी पर बैठेगा हरिहरा, वो राज करेगा 1336 से 1356 एडी तक। उसके बाद उसका भाई बुक्का, वो बैठेगा गद्दी पर, वो राज करेगा 1356 एडी से लेकर 1377 एडी तक। उसके बाद आएगा हरिहरा टू, 1377 एडी से लेकर 1404 एडी तक। उसके बाद विरूपाक्ष राय, बुक्का राय, देव राय, रामचंद्र राय, वीर विजय बुक्का राय, बहुत सारे। फिर देव राय टू आएगा, मल्लिकार्जुन राय आएगा। फाइनली जो कृष्ण देव राय है, अक्सर कर जब भी आपकी Vijayanagar Empire की बात होती है ना, तो कृष्णदेव राय का बहुत नाम लिया जाता है। ये जो कृष्णदेव राय था, इसका राज था 1509 से लेके 1529 तक। इसको one of the greatest ruler बोला जाता है Vijayanagar Empire का। और ये जो कृष्णदेव राय था, ये Tuluva डायनेस्टी का था। याद रखिएगा, ये Tuluva डायनेस्टी का था। Got it.
तो बहुत लंबी लीनिएज है आपकी यहाँ पे Vijayanagar Empire के रूलर्स की। मैं आपको सारे लीनिएजेस नहीं बता रहा हूँ और सारे इंपॉर्टेंट भी नहीं है। कृष्णदेव राय को बहुत याद किया जाता है, 1509 से पंद्रह सौ उनतीस एडी याद रखिएगा। शुरुआत की हरिहरा और बुक्का ने, हरिहरा 1336 से 1356, बुक्का 1356 से 1377, उसके बाद हरिहरा राय टू तेरह सौ सत्तर चौदह सौ चार। बाकी आप जितने रट सको, आपको न्यूमरस ऑनलाइन सोर्सेज पे, विकीपीडिया वगैरह पे ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हालांकि उतना रटने की जरूरत नहीं है, मैं आपको जितना बता रहा हूं अगर आप इतना भी याद रख सको तो मोर देन इनफ है। तो आप देखोगे कि हरिहरा टू ने ईस्टर्न एक्सपेंशन शुरू किया। अब जब ये ईस्टर्न एक्सपेंशन शुरू करेंगे तो ये रेड्डी के इलाकों तक पहुंचेंगे। अब जब रेड्डी गोदावरी डेल्टा में अगर आप रेड्डी के इलाकों में पहुंचोगे तो आप बाकी सुल्तानों से लड़ाई में आओगे, बहमानी सुल्तान से लड़ाई में आओगे। नॉर्थ में जो उड़ीसा के रूलर्स थे उनके साथ आप देखोगे आप लड़ाई में आओगे। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूं, अगर आप पर्टिकुलर डोमेन्स को देखो तो आपको चीजें थोड़ी समझ में आएंगी। ये पर्टिकुलर वीडियो देखिए, ये इमेज देखिए। अब वैसे तो आपको Vijayanagar Empire इतना बड़ा दिख रहा है, लेकिन शुरुआत तो इतने से ही हुई थी ना, इतने से फिर ये ईस्ट एक्सटेंड करने की कोशिश करेंगे तो ये रेड्डीज के इलाके में घुसेंगे, इस पर्टिकुलर डोमेन में घुसेंगे। इसके थोड़ा और आप नॉर्थ में चले जाओगे तो उड़ीसा का एक राजा था, इस उड़ीसा के राजा का एक बहुत बड़ी इलाके पर राज था। ये उड़ीसा का राजा भी डाउनवर्ड्स एक्सपेंड करने के मूड में था। तो यहां पे बहुत सारे किंगडम्स आपस में एक इस पर्टिकुलर डोमेन के लिए अपने एक्सपेंशन के लिए लड़ रहे थे। इस पर्टिकुलर इलाके में एक्सपेंशन के लिए Vijayanagar Empire भी जोर मारेगा, बहमानी एम्पायर भी जोर मारेगा, ऊपर से उड़ीसा का राजा भी जोर मारेगा। अब तीन चार लोग एक ही जगह के लिए लड़ रहे हैं। इस जगह में ऑलरेडी रेड्डीज थे तो रेड्डीज भी यहाँ पे ऑटोमेटिकली इन्वॉल्व हो जाएंगे, समझ गए। अब यहाँ पे वारंगल का राजा, वारंगल वाला जो राजा था ना, वो चला जाएगा Bahmani Kingdom के सपोर्ट में। वारंगल का राजा यहाँ पे क्या है, तो ये देखिए यहाँ पे है आपका वारंगल का राजा। अब ये वारंगल का जो राजा था वो Bahmani Kingdom के सपोर्ट में चला जाएगा, ठीक है भाई। Bahmani Kingdom का जो राजा था जिसको आप बोलते थे आ, हसन गंगू, ठीक है ना, इसको ये अफगान जो रूलर था जिसको हसन बहमान शाह भी बोला जाता था, तो वारंगल के राजा ने इस अफगान Bahmani Kingdom के स्थापक को मदद की और इसने बोला कि ठीक है भाई, दिल्ली के अगेंस्ट हम तुम्हारी मदद करेंगे। दिल्ली के अगेंस्ट क्यों? क्योंकि ये जो पूरा का पूरा डोमिनियन था ना, ये पहले दिल्ली सल्तनत के कंट्रोल में आ गया था। अब यहाँ पे Bahmani Kingdom स्थापित हो गया, दिल्ली सल्तनत को टाटा बाय बोल दिया। तो जो तुगलक यहाँ बैठे थे वो तो नाराज होंगे ना कि यार ये Bahmani Kingdom पूरा का पूरा हमारे इलाके में निकल रहा है। एक समय पे दौलताबाद पे कैपिटल बना रखी थी तुगलक ने अपनी, हालांकि अब मोहम्मद बिन तुगलक उगलक सब मर चुके हैं। अब ओवरऑल इस पर्टिकुलर इलाके में दिल्ली सल्तनत का कंट्रोल कम हो रहा है और Bahmani Kingdom तो भाई इंडिपेंडेंट तरीके से राज कर रहा है, वो कह रहा है हम नहीं सुन रहे तुगलक की। तो ओवरऑल इस पर्टिकुलर राजा को, बहमानी को, ये जो वारंगल का राजा था और आसपास के छोटे मोटे राजे मदद करने लगे ताकि दिल्ली के खिलाफ लड़ाई की जा सके। और नीचे से Vijayanagar Empire भी थोड़ा एम्बिशियस हो रहा था। बाद में आप देखोगे कि जब ये हसन गंगू मर जाएगा और Bahmani Kingdom के आगे के रूलर्स आएंगे, वो वापस फिर वारंगल के इलाके पे अटैक करने लगेंगे। वारंगल के इलाके में पहले जो गोलकोंडा वाला फोर्ट था ना, ये वारंगल के अंदर आता था।
लेकिन ये जो गोलकोंडा वाला फोर्ट है ये वारंगल से छीन लिया जाएगा किसके द्वारा? Bahmani Kingdom के द्वारा। जी हाँ, पहले मैं आपको बता दूं कि जो वारंगल का जो डोमिनियन था ना, वो आपका जाता था कहां तक? गोलकोंडा तक, ये जो मैं पॉइंट कर रहा हूं। लेकिन इस गोलकोंडा को वारंगल के राजा से छीन लिया बहमानी राजा ने हसन गंगू के बाद। लेकिन फिर एक समय पे बहमानी के राजा ने भी वारंगल के राजा से एक बाउंड्री कर ली और इस प्रकार की एक बाउंड्री तय कर ली गई। यहाँ पे बहमानी ने बोला कि ठीक है, हम वारंगल तुम्हारे इलाके में नहीं घुसेंगे। वारंगल ने बोला ठीक है साहब, हम आपकी बात मानते हो। दोनों ने मिलके इस पर्टिकुलर इलाके, मतलब ये जो पर्टिकुलर इलाका था जो कि वारंगल के राजा के कंट्रोल के अंदर में था, यहाँ पे बहमानी इसकी बहुत चलने लगी। और वारंगल को ये बात एश्योरेंस मिल चुकी थी बहमानी की तरफ से कि हम आपके इलाके में नहीं घुसेंगे। अब अगर इस पर्टिकुलर इलाके में घुस के अपना राज स्थापित करना है Vijayanagar Empire को, तो बहमानी और वारंगल दोनों के राजा की फोर्सेस से लड़ना पड़ेगा। अब Vijayanagar Empire के लिए थोड़ी यहाँ प्रॉब्लम आने वाली थी, क्योंकि देखिए उस समय के जो मिडल अंपायर्स थे उनका एक्सपेंशनिस्ट माइंडसेट था, ज्यादा से ज्यादा इलाके पे अटैक करो, उसके ऊपर करो कब्जा। कभी जहां पे भी अटैक करोगे और कब्जा करने की कोशिश करोगे, वहां के राजे रजवाड़ों से तो लड़ना पड़ेगा ना, जब लड़ोगे तो वो आपको पुश बैक करेंगे। तो उसके चलते अब आप देखोगे कि जब वारंगल और Bahmani Kingdom की यहाँ पे बातचीत तय हो जाएगी, सील हो जाएगी, उसके बाद Vijayanagar Empire की इस पर्टिकुलर इलाके में जो एंट्री है ना, वो काफी मुश्किल हो जाएगी। और Bahmani Kingdom और वारंगल की यहाँ पे जो अलायंस था वो 50 साल तक चला, और इस पर्टिकुलर इलाके में घुसना मुश्किल हो गया था किसका? Vijayanagar Empire का। ठीक है भाई, ये सब चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं। ओके, एक और बात बताई जा रही है, वारंगल का जो राजा था ना, वारंगल के राजा के पास पहले मोहम्मद बिन तुगलक का एक बड़ा ही आप कह सकते हो वैल्यूएबल ज्वेल से लगा हुआ थ्रोन हुआ करता था। ऐसा बोला गया था कि वारंगल के राजा ने वो जो थ्रोन था वो मोहम्मद तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक के लिए बनवाया था, लेकिन बाद में ये थ्रोन Bahmani Kingdom के राजा को दे दिया गया, क्योंकि अब तुगलक राज तो यहाँ पे था नहीं, अब यहाँ पे बहमानी राज आ चुका था। तो ये सब चीजें थी यहाँ पे। तो कुल मिला के मिडवल राइटर्स ने बहुत लिखा है आपके Vijayanagar Empire के रूलर्स और बहमानी रूलर्स के बीच की लड़ाई को। काफी लंबे समय तक ये Vijayanagar Empires के रूलर और बहमानी के रूलर्स के बीच में लड़ाई चली है। ये काफी लंबा आप कह सकते हो एक इवेंट रहा है हिस्ट्री का, अच्छा खासा एक दूसरे के साथ ये लोग लड़ते रहते थे। ओके, बहुत ग्रेट, ग्रेट डिटेल में इसको बताया भी गया है। लेकिन इस लड़ाइयों के बावजूद भी विजयनगर भी अपने इलाके में रहा, बहमानी भी अपने इलाके में रहा, दोनों लोग एक दूसरे के इलाके में ज्यादा घुस नहीं पाए। जब भी वॉर होता था तो किसी एक वॉर में हो सकता है कि किसी एक पर्टिकुलर पार्टी का पलड़ा भारी हो, उसी के बाद जो दूसरा वॉर हो उसमें दूसरी पार्टी का पलड़ा भारी हो जाए। कंफर्मिटी के साथ यहाँ पे कोई भी नहीं जीत रहा था। अब भले ही यहाँ पे बहमानी और वारंगल के बीच में एक अलायंस हो गया हो तो विजयनगर इनके इलाके में ना घुस पा रहा हो, बहमानी और वारंगल मिलके विजयनगर के इलाके में घुसने की कोशिश कर रहे थे, वो वो भी नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि जो हरिहरा टू नाम का जो रूलर बैठा था ना गद्दी पर, ये भी अपने आप में काफी एफिशिएंट था।
फिर आप देखोगे कि हरिहरा टू के बाद कुछ दिन बाद देवराया वन गद्दी पर बैठेगा 1404 से लेकर 1422 तक। उस समय पे फिर तुंगभद्र दोआब के लिए एक लड़ाई हो जाएगी, फिर बहमानी रूलर फिरोज शाह उसको हरा देगा। और यहाँ पे जो आपका देवराय वन है, ये 10 लाख हून्स और पर्ल्स और एलिफेंट्स देगा इंडेमनिटी की तरह किसको, बहमानी रूलर्स को। तो जब हार जाते थे तो हारने वाली पार्टी कुछ हद तक पैसा वगैरह भी देती थी। फिर यहाँ पे हरिहरा टू के बाद ये जो आपका देवराय वन था, देवराय वन ने अपनी बेटी तक की शादी कर दी। किसके साथ? फिरोज शाह के साथ, जो कि Bahmani Empire का राजा था। बंकापुर नाम की जगह उसको दे दी। लेकिन देखिए ये शादी वगैरह कुछ समय के लिए स्टेबिलिटी जरूर ला पाती थी। अब उस समय पे हिंदू राजाओं के बीच में एक डिग्निटी वाला एलिमेंट हुआ करता था कि अपनी बेटियों की शादी ना करें मुस्लिम रूलर्स के साथ। लेकिन जब भी एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस की बात आती थी, जब भी एक मेजर लार्ज स्केल वॉर की बात आती थी और लोग और ये राजा आपस में नहीं लड़ना चाहते थे, तब अपनी बेटी की शादी करवा दिया करते थे। बहुत सारी यहाँ पे हिंदू किंगडम्स ने ये जो Bahmani Kingdom था इसके राजा के साथ अपनी बेटियों की शादी करवा दी। लेकिन इन शादियों से लॉन्ग टर्म में पीस नहीं आता था। ठीक है, आप शादी भले ही करवा दो, लेकिन कुछ समय के बाद तो लड़ाई होगी होगी। और ये जो गोदावरी और कृष्ण रिवर वाला जो बेसिन था, ये जो तुंगभद्र दोआब था, ये तो इतना फर्टाइल था कि जमीन के पीछे की लड़ाई थोड़ी ना बंद हो जाएगी भाई। शादी करवा दिया तो चलो ठीक है, शादी से एक दो साल तक चीजें थोड़ी आप कह सकते हो कि नॉर्मलाइज हो सकती हैं। लॉन्ग टर्म में कभी भी चीजें शादियों से नॉर्मलाइज नहीं होती हैं। Got it. फिर ये बताया जा रहा है कि जब देवराय टू अपनी बेटी की शादी फिरोज शाह बहमानी के साथ कर रहा था, तब जब फिरोज शाह बहमानी शादी के लिए इसकी गेट पे पहुंचा तो महल से गेट तक का जो डिस्टेंस 10 किलोमीटर का था, उसमें सोने के चद्दर वगैरह सब रास्ते में बिछा दिए गए थे। बहुत पॉम्प हुआ था, बहुत ग्रैंडर हुआ था, जबरदस्त फंक्शन हुआ था। अब उस प्रकार के राजे रजवाड़े थे, ये अपनी बादशाह तो देखो दिखाएंगे ही। ओके, तो इस प्रकार की पॉलिटिकल मैरिजेस साउथ इंडिया में होती थी। जैसे कि गोंडवाना का खेरला रूलर था, उसने भी अपनी डॉटर की शादी फिरोज शाह बहमानी के साथ करी थी। लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, शादियों से कॉन्फ्लिक्ट रुकने वाले नहीं थे। कृष्ण गोदावरी बेसिन को लेके Vijayanagar Empire, Bahmani Kingdom, Orissa का अंपायर, रेड्डी किंगडम, ये सब आपस में एक दूसरे से लड़ेंगे। चीजें तब बदली जब देवराय ने वारंगल के साथ किया आपका एक अलायंस। तो आपको पता है कि Bahmani Kingdom का वारंगल के साथ अलायंस था। वारंगल एक समय ऐसा आया कि उसने Bahmani Kingdom को छोड़कर कृष्ण देव राय, सॉरी कृष्ण देव राय कह रहा हूं, देवराय के साथ अलायंस कर लिया। कृष्ण देव राय 1509 एडी में आएगा। तो एक समय पे ऐसा आया कि वारंगल जो कि पहले बहमानी को सपोर्ट करता था, अब उसने बोला कि मैं देवराया को सपोर्ट करूंगा। उसने Bahmani Kingdom का साथ छोड़ के देवराय का साथ देना शुरू कर दिया। और अब यहाँ पे जो पूरा का पूरा स्केल था वो Vijayanagar Empire के फेवर में चला गया और Bahmani Kingdom यहाँ पे डिसएडवांटेज पे जाएगा। और उसके बाद देवराया अटैक करेगा फिरोज शाह बहमानी के ऊपर, पूरी तरीके से हराएगा फिरोज शाह बहमानी को। और रेड्डी टेरिटरी के आसपास तक का इलाका पूरी तरीके से Vijayanagar Empire अपने कंट्रोल में ले लेगा। यहां पे कुछ डेवलपमेंटल वर्क्स भी किए हैं, जैसे कि देवराय वन ने तुंगभद्रा पे एक डैम भराया।
तो ये जो कृष्णदेव राया वाला अंपायर था, कृष्णदेव राया बार बार बोल रहा हूँ जब भी Vijayanagar Empire आता है, एक्चुअली में कृष्णदेव राया का ही जो नाम है दिमाग में आता है। यहाँ पे देव राया की बात हो रही है, तो देव राया ने बहुत सारे डेवलपमेंटल वर्क्स करवाए, कैनाल्स बनवाई, डैम बनवाए, तुंगभद्रा नदी के ऊपर एक कैनाल यहाँ पे बनवाई। उसके बाद आप देखोगे कि जब देव राया टू गद्दी पर बैठेगा 1425 से 1446, 1425 से 1446, तब आप ये देखोगे कि ओवरऑल ये जो देव राया टू था उसने ये चीज देखा कि बहमानी आर्मी इतनी स्ट्रांग कैसे, ठीक है ना। ये जो रूलर्स थे ये काफी इनोवेटिव थे, ये लगातार एनालाइज करते रहते थे कि हम सामने वाली पार्टी से कमजोर कैसे हैं। तो यहाँ पे देवराय टू ने ये देखा कि ये जो Bahmani Empire के घोड़े हैं ये बहुत ज्यादा स्टर्डियर हैं, इनके जो माउंटेन आर्चर्स हैं ये बहुत तगड़े हैं। तो यहाँ पे ये जो देवराया टू था इसको लगा कि भाई हमें भी Bahmani Empire जैसी मिलिट्री प्रोवेस लानी पड़ेगी, आगे आने वाले समय में जब भी लड़ाई हो तो जो Vijayanagar Empire है वो डिसएडवांटेज पे ना रहे। तो इसने क्या किया, बहमानी ये जो Vijayanagar Empire का राजा था देवराया टू, देवराया टू ने क्या किया कि 2000 मुस्लिम कैवलरी मैन को हायर किया, इनको जागीरें दी, इनको खूब सारा पैसा दिया, और जो हिंदू सोल्जर्स और ऑफिसर्स थे Vijayanagar Empire की आर्मी में, उससे बोला कि तुम एक काम करो, इन मुस्लिम कैवलरी मैन से तीर चलाने की आर्ट सीखो, आर्ट ऑफ आर्चरी सीखो, ओवरऑल लड़ाई की टेक्निक सीखो इन मुस्लिम कैवलरी मैन से, क्योंकि आगे आने वाले समय में Vijayanagar Empire की फोर्सेस को कभी ना कभी तो Bahmani Empire के साथ लड़ना था, तो लड़ाई के लिए तैयार करना पड़ेगा। अब खास बात यह है कि ऐसा नहीं है कि Vijayanagar Empire में पहली बार मुस्लिम कैवलरी मैन आ रहे थे, इससे पहले भी मुस्लिम्स एम्प्लॉयड थे आपके विजयनगर आर्मी में। जैसे देवराय वन के दौरान दस हजार मुस्लिम्स आपकी विजयनगर की आर्मी में काम कर रहे थे। फरिश्ता ने यह बताया कि देवराय टू ने साठ हजार हिंदूज को आर्चरी में ट्रेन करवाया थ्रू मुस्लिम कैवलरी मैन। अस्सी हजार की कैवलरी और दो लाख की इन्फेंट्री थी ये विजयनगर की एम्पायर में देवराय टू के समय पे। तो कुल मिला के ऐसा बोला जाता है कि फिगर्स एग्जैगरेटेड थे, लेकिन एक बात तो क्लियर थी कि मुस्लिम कैवलरी को हायर करके देवराय टू ने Vijayanagar Empire की आर्मी को और स्किल्ड बनाने की कोशिश की और बहुत सारे लोगों को आर्मी में रिक्रूट भी किया। एक बहुत बड़ी कैवलरी फोर्स थी, घुड़सवार सैनिक थे आपकी Vijayanagar Empire में, और जितनी बड़ी इनकी आर्मी हो रही थी उतनी ही सेंट्रलाइज्ड इनकी पॉलिटी हो रही थी। क्योंकि जब एक गवर्नमेंट के पास सेंट्रलाइज्ड आर्मी होगी तब वो सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल करेगी। पहले क्या होता था, पहले जब राजा थे जो मिडल समय पे, वो जब अपने कमांडर्स के ऊपर, अपने फ्यूडेटरीज के ऊपर डिपेंडेंट रहते थे तो फ्यूडेटरीज को आर्मी मेंटेन करनी पड़ती थी। अब जब सेंट्रलाइज्ड बेसिस पे आर्मी को रिक्रूट किया जा रहा है, आर्मी को मैनेज किया जा रहा है, तो ऐसे केसेस में वो आर्मी सीधे सीधे केंद्र के राजा को रिपोर्ट कर रही है। तो जब आर्मी ही केंद्र के राजा के हाथ में है तो केंद्र का राजा जो अपनी प्रोविंसेस हैं वहां पे बहुत ज्यादा ऑटोनॉमी देने वाला नहीं है, वो अपनी आर्मी को जगह जगह पे डिप्लॉय करेगा और पूरे देश के ऊपर आयरन हैंड से रूल करेगा।
देवराय टू के पास जब ये नई आर्मी आया और जब ये Vijayanagar Empire ताकतवर हुआ, तब देवराय टू ने तुंगभद्रा रिवर क्रॉस की 1443 एडी में, और पहले ये जो मुदकल और बंकापुर नाम की जगहें थी जो कि overall Vijayanagar empire Bahmani kingdom को दे चुका था, इनको कब्जाने की कोशिश की देवराय टू ने। लंबे समय तक यहाँ पे लड़ाई हुई और इन लड़ाइयों में भी ओवरऑल कुछ खासा निकल के नहीं आया। जितना Bahmani Kingdom के पास था Bahmani Kingdom के पास रहा, जितना विजयनगर के पास था विजयनगर के पास रहा। तो कुल मिला के ये अंपायर्स बार बार अपनी आर्मी को स्ट्रांग करते थे, एक दूसरे के ऊपर लड़ाई करते थे। लड़ाई में जब एक दूसरे से नहीं जीत पाते थे तो जो जहां पे जिसका डोमिनियन होता था वहीं पे वो सेट होके बैठ जाते थे। फिर देवराय टू की काफी औकात थी। कोइलॉन का किंग, श्रीलंका का किंग, पुलिकट, पेगू, तेनासरिम का किंग। ये जो पेगू और तेनासरिम है ये बर्मा और मलया, मतलब प्रेजेंट डे मलेशिया में है, ये भी देवराय टू को ट्रिब्यूट देते थे। अभी इतनी दूर से अगर ट्रिब्यूट आ रही है तो इसका मतलब ओवरऑल हो सकता है कि Vijayanagar Empire की जो नेवी है वो बहुत स्ट्रांग रही होगी। डेफिनेटली स्ट्रांग थी, क्योंकि श्रीलंका के ऊपर तो काफी हद तक आप देखोगे कंट्रोल चलता था आपका Vijayanagar Empire का। तो श्रीलंका के ऊपर कंट्रोल बिना एक अच्छी नेवी के आप नहीं कर सकते हैं। तो भैया Vijayanagar Empire बहुत पावरफुल और बहुत वेल्दी स्टेट था साउथ में during the first half of fifteen century. Italian traveller Niccolo Conti ने बताया है, ये Vijayanagar Empire था 1420 में। उस समय पे इसने ग्राफिक अकाउंट दिया है, इसने बोला था circumference of the city is 60 miles, its wall carried up to mountains and enclose the valleys at their foot. In this city there are estimated to be 90,000 men fit to bear arms. The king is more powerful than all other kings of India. इस प्रकार का ओवरऑल इंट्रोडक्शन दे के रखा है यहाँ पे निकोलो कॉन्टी, जो कि एक इटालियन ट्रेवलर था, किसके बारे में? भाई Vijayanagar Empire के डोमिनेंस के बारे में। फिर यहाँ पे एक पर्शियन ट्रेवलर भी आया था जिसका नाम था अब्दुल रजाक। ओके, अब्दुल रजाक का यहाँ पे क्या बोलना है, इसने भी इंडिया में और इंडिया के बाहर बहुत एक्सटेंसिवली ट्रेवल किया है। देवराय टू के दौरान ही Vijayanagar Empire में आया था। इसने बोला था कि भैया ये Vijayanagar Empire के रूलर के पास 300 पोर्ट्स हैं और हर पोर्ट कैलिकट के बराबर है। ओवरऑल इसकी टेरिटरी इतनी बड़ी है कि आपको पूरी टेरिटरी घूमने में एक जगह से दूसरी जगह 3 महीना लग सकता है। अब्दुल रजाक का बोलना था कि इस कंट्री का सबसे फर्टाइल, सबसे ज्यादा कल्टीवेटेड पार्ट आप कह सकते हो Vijayanagar Empire के रूलर्स के अंदर है और इनकी आर्मी लगभग 11 लाख की है। अब्दुल रजाक ने विजय अंपायर को, Vijayanagar Empire को one of the most splendid cities बोला दुनिया की। इस प्रकार की कोई भी कहीं भी ऐसी सिटी नहीं थी। बहुत सारे सिटाडल्स, बहुत सारी दीवारें जो एक दूसरे को इनक्लोज करके रखी थी। इस प्रकार की बहुत तगड़ी तारीफ कर रखी है यहाँ पे ओवरऑल अब्दुल रजाक ने। ठीक है, इनफैक्ट जो फोर्ट्रेस थी आपकी Vijayanagar Empire की सेवेंथ फोर्ट्रेस, इसको बोला गया कि ये हेरत नाम की सिटी के 10 गुना थी। हेरत आपका अफगानिस्तान में है। ओके, प्लस जो मुस्लिम्स डिप्लॉय किए गए थे विजयनगर की आर्मी में, ये सेपरेट क्वार्टर्स में रहते थे। हिंदू भी कास्ट के हिसाब से डिवाइडेड थे, तो अलग अलग कास्ट अलग अलग जगहों पे रहती थी। ये सब बातें बोले। बहुत सारे अलग अलग ट्रेवलर्स ने आया है, कुछ ने तो बोला कि ये जो सिटी थी Vijayanagar Empire की, ये रोम से भी ज्यादा बड़ी थी, और उस समय पे रोम दुनिया भर की वेस्टर्न वर्ल्ड की सबसे बड़ी सिटी हुआ करती थी। अभी वेस्टर्न वर्ल्ड की सबसे बड़ी सिटी से भी बड़ी सिटी थी ये Vijayanagar Empire, बहुत वेल्दी था Vijayanagar Empire. फिर किंग के प्लेस में बहुत सारा बुलियन था। बुलियन मतलब कि आप कह सकते हो कि एक्सपेंसिव मेटल, सोना चांदी। तो इस प्रकार की सोना चांदी जैसी चीजें, करेंसी बहुत ज्यादा थी सेंट्रलाइज्ड एम्पायर के लीडरशिप में। तो चूंकि सेंट्रलाइज्ड एम्पायर की लीडरशिप में बहुत ज्यादा सोना और वेल्थ थी, सर्कुलेशन में उतनी नहीं थी, इसलिए अटैक का भी एक बहुत बड़ा वजह बनती है। जो विजयनगर के किंग्स थे वो बहुत वेल्दी थे और इनके पैलेस में बहुत सोना वगैरह था, तो जो आसपास के रूलर्स होंगे वो एक और वजह से अटैक करेंगे कि अगर हम जीत जाते हैं तो ये सारा का सारा सोना हमारे हाथ में आ जाएगा। Vijayanagar Empire जितना ग्रेट है, इसका डिक्लाइन भी उतना ही इंटरेस्टिंग है स्टडी करने में, इसके डिक्लाइन को भी आगे देखेंगे। तो thank you so much for watching. अभी के लिए वीडियो खत्म करता हूं दोस्तों। ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करिए अगर आप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए। Have a great day. हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। बच के रहें और स्वस्थ रहें। Good bye.